Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, आज की video में हम बात करने वाले हैं JAW Coupling. इसको LOVEJOY Coupling के नाम से भी जाना जाता है। बेसिकली फ्रेंड, जॉ एक Coupling होती है और LOVEJOY एक कंपनी है LOVEJOY, जो JAW Coupling manufacture करती है, बनाती है। बट फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है या जो चीज़ हम देखने वाले हैं उसमें हम फोकस करेंगे साइज। जब भी फ्रेंड हम मार्केट में JAW Coupling या LOVEJOY Coupling को खरीदने जाते हैं तो उसके ऊपर एक नंबर लिखा होता है फ्रेंड, एल एक सौ पचास, एल एक सौ नब्बे या फिर एल थर्टी फाइव। तो जो नंबर है एल एक सौ पचास, क्या इसका कोई इंपॉर्टेंट रोल होता है? क्या सिलेक्शंस के लिए हम इस नंबर को यूज़ करते हैं या फिर ये नंबर केवल स्पेसिफिकेशन के तौर पे कंपनी यूज़ करती है? अगर मैं Coupling की बात करूं फ्रेंड्स, तो आपने ये Coupling होती है LOVEJOY Coupling, जरूर आपने कॉमनली देखी होगी इंडस्ट्रीज में या कॉलेज के अपने प्रैक्टिकल्स के अंदर। इसमें फ्रेंड अगर मैं बात करूं, टोटल अगर लेंथ आपको निकालनी होती है तो ये जो आपका सेंटर पॉइंट है और एक नीचे भी आपका सेंटर पॉइंट होगा, इसको अगर अपन मेजर करेंगे वर्नियर या फिर रूलर स्केल से तो हमें पता चल जाएगी टोटल लेंथ क्या होती है। अगर मैं पूरी डायमीटर की बात करूं ओडी, तो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ये होगा आपका पूरा डायमीटर ऑफ Coupling. इस Coupling में फ्रेंड, LOVEJOY Coupling में इसको बोलते हैं हब, और ये आपका होता है इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक हब डायमीटर। <clears throat> अब बात आती है जो हम बोर करते हैं, तो बोर होता है फ्रेंड, एक बोर हम इस तरफ करेंगे, दूसरा बोर हम इस तरफ करेंगे। ये कॉमनली आपने देखी होगी। बेसिकली अगर यूज की बात करें फ्रेंड Coupling का, तो Coupling हमारी यूज होती है इन Power Transmission में। ये इलेक्ट्रिकल पावर नहीं है फ्रेंड, इंडस्ट्रीज में जो Mechanical पावर ट्रांसफर करते हैं उसकी मैं बात कर रहा हूं। अगर हाइड्रोलिक्स की बात करें, जैसे मैं हाइड्रोलिक पे बहुत फोकस करता हूं, ये फ्रेंड आपका पंप का साइन पंप का साइन होता है, ये आपका मोटर है, और इन दोनों को जो कनेक्ट करेगी आपस में वो बेसिकली होती है Coupling. तो Coupling का साइन आप इस तरह से बनाते हैं, या फिर कहीं आप ऐसे भी देखेंगे Coupling का साइन। ये क्या होगा फ्रेंड, जो मोटर की पावर है शाफ्ट से कनेक्ट कर दिया हमने Coupling को, वो हमारी पंप में ट्रांसफर हो गई है। That is called as power transmission. अब हम बात करते हैं इन नंबर्स का क्या काम होता है, एल एक सौ पचास या एल नब्बे। बेसिकली फ्रेंड चार क्वेश्चन अराइज होते हैं हमारे सामने। कुछ लोग कहते हैं ये एल एक सौ पचास जो ये नंबर्स हैं ये लेंथ ऑफ Coupling को शो करता है, कुछ कहते हैं डायमीटर ऑफ Coupling को शो करता है, कुछ कहते हैं मैक्सिमम बोर साइज। अभी मैंने Coupling दिखाई थी, अब ये इसका एक स्केच भी देख लीजिए आप, ताकि आपको और समझ में आ जाएगा। टोटल जो लेंथ होती है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, इसको अपन इंडिकेट करते हैं एल से, length of the coupling. Friend जो ये होता है एच, एच डी मतलब हब डाया, जो मैंने आपको Coupling में दिखाया था। सिमिलरली ये O D total diameter of coupling, ये उसी Coupling का स्केच है। और इसके बीच में हम लगाते हैं स्पाइडर। स्पाइडर का क्या काम होता है फ्रेंड, जो Coupling को डैमेज होने से बचाता है, क्योंकि आपस में Coupling अगर टकराएगी तो डैमेज होगी, इसलिए हम बीच में स्पाइडर लगा देते हैं। और ये होता है आपका बोर, किस साइज का आपको बोर करना है।
तो सबसे पहले हम देखते हैं लेंथ ऑफ Coupling. हमने एक एग्जांपल लिया हुआ है फ्रेंड, एल एक सौ दस की Coupling. उसकी अगर मैं लेंथ की बात करूं, टोटल जो लेंथ होती है वो होती है four point two two inches. अगर एम एम में कन्वर्ट करूंगा एक सौ आठ एम एम टोटल लेंथ, और हमारा साइज है एल एक सौ दस, तो कोई भी इंडिकेशन नहीं है एक सौ दस का इससे। इसका मतलब जो लेंथ ऑफ Coupling है एल, ये इंडिकेट नहीं करता है नंबर्स को। दूसरा पॉइंट है diameter of coupling. Diameter of coupling, अब एक काम कर लेते हैं, हम एल एक सौ दस की Coupling लेते हैं। एल एक सौ दस की Coupling में टोटल जो डायमीटर होता है ओडी, ये ओडी ये होता है friend three point two two inches. अगर एम एम में बात करूं एट्टी टू एम एम, तो इसका भी कोई इंडिकेशन नहीं है एक सौ दस से। आप एक और एग्जांपल ले सकते हो, एल एक सौ पचास। एल एक सौ पचास में जो टोटल ओडी होता है वो होता है three point seven five M M में नाइन्टी फाइव एम एम। तो ये भी diameter of Coupling OD का भी कोई इंडिकेशन नहीं है इन नंबर से। अब अगर बात करें फ्रेंड, जब डायमीटर टोटल डायमीटर है ये ओडी, अगर ये मैच नहीं कर रहा है तो जो हब डायमीटर है ये भी मैच नहीं करेगा, क्योंकि हब डायमीटर हमेशा टोटल डायमीटर ऑफ Coupling के कम होगा। तो इस पॉइंट को भी हम निगलेक्ट कर देंगे। अब बात आती है फ्रेंड मैक्सिमम बोर साइज की। इस पे थोड़ा फोकस करना फ्रेंड, मैक्सिमम बोर साइज हम कितना कर सकते हैं। एक्चुअली जो भी Coupling होती है फ्रेंड, इससे पहले मैं आपको साइज बता देता हूं, एग्जैक्ट साइज किन के बीच में Coupling आती है। एल थर्टी फाइव, इसको जीरो थ्री फाइव से लिखते हैं, एल वन नाइन्टी तक कपलिंग्स होती हैं। ये बनती हैं आपकी सिंटर्ड आयरन से, S I N T E R E D, sintered iron. एक आती है फ्रेंड उसके बाद एल टू ट्वेंटी फाइव से एल टू सेवेंटी सिक्स, ये कास्ट आयरन से बनती है फ्रेंड। जैसी साइज आपका बड़ा होता जाएगा तो आपको टफनेस ज़्यादा चाहिए, स्ट्रेंथ ज़्यादा चाहिए, तो हम कास्ट आयरन का यूज़ करते हैं। और पैंतीस से एक सौ नब्बे तक sintered iron, sintered iron cast iron के मुकाबले थोड़ा सॉफ्ट होता है। <clears throat> अब हम बात करते हैं मैक्सिमम बोर साइज। तो फ्रेंड ये Coupling का नंबर लिखा हुआ है एल एक सौ पचास ले लेते हैं हम, एल वन फिफ्टी। इसको आप फ्रेंड जो भी नंबर लिखा हो Coupling को, उसको आप हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। जैसे आप इसे हंड्रेड से डिवाइड करेंगे ये आ गया वन पॉइंट फाइव। इसका मतलब ये है जो मैक्सिमम बोर है वन पॉइंट फाइव इंचेस होगा। अगर एम एम में बात करूं तो थर्टी एट एम एम, ये सॉरी एक सौ पचास के लिए लिखा हुआ है मैंने, one point five inches thirty eight mm. अगर आपको एक सौ दस की Coupling है तो इसको सौ से डिवाइड कर दीजिए आप। जैसे ही आप सौ से डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट वन आएगा, ये हो जाएगा वन पॉइंट वन इंचेस, और एम एम में हो जाएगा ट्वेंटी twenty eight M M. तो जो हमारा जब Coupling डिजाइन की गई थी फ्रेंड्स, ये नंबर जो लिखा गया था ये बोर साइज के थ्रू ही हमने लिखा था कि हम कितना मैक्सिमम बोर साइज इसमें कर सकते हैं। अगर हम बात करें, कुछ लोग का डाउट आएगा एक सौ पचास की Coupling है, अगर हम इससे ज़्यादा का हम बोर साइज करते हैं वन पॉइंट फाइव इंच से तो क्या प्रॉब्लम होगी फ्रेंड। जैसे कि आप जानते हैं फ्रेंड, ये Coupling का एक मैं छोटा सा स्केच बनाता हूँ। ये इस तरह से Coupling होती है अपनी, ये जो है इसके और दूसरी में अंदर की तरफ जो होंगे, यहाँ पे आपको बोर करना है। अगर आप ज़्यादा बोर कर दोगे तो ये जो स्ट्रेंथ है इसकी वीक हो जाएगी। वीक स्ट्रेंथ होगी, जब हम पावर ट्रांसमिट करेंगे तो Coupling डैमेज हो सकती है, ब्रेक हो सकती है। इसीलिए हम यूज़ करते हैं मैक्सिमम स्ट्रेंथ पर। अगर वन पॉइंट एक सौ दस की है तो वन पॉइंट वन इंचेस, एक सौ पचास की है तो वन पॉइंट फाइव इंचेस का मैक्सिमम बोर आप कर सकते हैं। साथ में अगर फ्रेंड आप एक सौ पचास की लेंगे और उसके अंदर बहुत कम बोर करेंगे, मान के चलिए एक सौ पचास की आपने Coupling यूज कर ली और आपको बोर साइज चाहिए केवल वन पॉइंट वन इंचेस के आसपास का, तो फ्रेंड ये भी कंडीशन गलत है। जो हमारी शाफ्ट होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया था डायग्राम में, ये पंप को इससे कनेक्ट कर रही है, इस शाफ्ट के ऊपर Coupling का, बड़ी Coupling का लोड एग्जर्ट हो जाएगा, तो भी प्रॉब्लम कंडीशन है। अब बात करते हैं फ्रेंड जो रिसेंटली हमारी Coupling होती है, ये बात तो क्लियर हो गई, मैक्सिमम बोर साइज जो Coupling का होगा उसी को इंडिकेट करता है ये नंबर। लेकिन रिसेंटली फ्रेंड हमने ये सिंटर्ड आयरन जो होते हैं या कास्ट आयरन है, इनके अंदर कुछ अलॉयज का मिक्स किया हुआ है, जिसके कारण हमने Coupling की जो स्ट्रेंथ होती है उसको इंक्रीज कर लिया है। तो अगर आप अब प्रेजेंटली देखेंगे जो एक सौ पचास की अपनी Coupling है, इस Coupling में मैक्सिमम जो आप बोर साइज कर सकते हैं वो होता है आपका one point eight seven five का। ऐसे ही एक सौ दस की जो Coupling होती है, इसमें जो मैक्सिमम बोर साइज आप कर सकते हैं वो होता है आपका one point six two five. ये because क्यों हो रहा है फ्रेंड, जब हमने Coupling डिजाइन की थी स्टार्ट में, तब हमारे पास केवल सिंटर्ड आयरन और कास्ट आयरन के फॉर्म में ही हम यूज करते थे, तब हमारे पास स्ट्रेंथ कम थी, तो हमने जो नंबर उनके कैलकुलेशन किया था ये वन पॉइंट वन इंचेस या वन पॉइंट फाइव इंचेस के हिसाब से ही इनको नंबर दिया था। लेकिन आज हम इनके अंदर कुछ अलॉयज डाल देते हैं जिनके कारण जो Coupling की स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो जाती है और इसके कारण हमारा बोर साइज हम इंक्रीज कर सकते हैं। जो ये अपनी Coupling है फ्रेंड, इसका बोर हम इंक्रीज कर सकते हैं। जैसे अगर यहाँ तक हो रहा है तो अलॉय मिक्स करने से हम इसका बोर और ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। यही हमारी इंजीनियरिंग फ्रेंड्स, हम कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट करते रहें ताकि हमारी स्ट्रेंथ इंक्रीज होती रहे। तो ये कॉन्सेप्ट था फ्रेंड LOVEJOY Coupling का, और आशा करता हूँ आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि जो नंबर्स होते हैं क्या इंडिकेट करते हैं। एग्जैक्टली ये नंबर्स मैक्सिमम बोर साइज करते हैं पुराने टाइम के अकॉर्डिंग, बट रिसेंटली हमारे पास जो कपलिंग्स हैं उसमें अलॉयज के कारण उनका मैक्सिमम बोर हमने इंक्रीज कर लिया है। फिर भी जो इनका मतलब है ये सिलेक्शंस के काम आते हैं कि अगर एक सौ पचास है तो वन पॉइंट फाइव इंचेस का मैक्सिमम बोर आप Coupling में कर सकते हो। ये था आपका कॉन्सेप्ट। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, अगर कॉन्सेप्ट समझ में आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.